हो जाएगा जुक गारा मिले तो हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल सो फ्रेंट्स आज की इस वाली वीडियो में हम बात करने वालें कि आपने वीडियो के प्रिवी में जो रील देगी थी तो उस टैप की रील आप कैसे एडिट कर सकते हो अपने मोबाल में सो फेंट्स उस टैप की रील एडिट करना काफी आसान है तो भीना कोई टाइम वेस्ट करें चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सो फेंट्स इस टैप की रील एडिटिंग सीखने के लिए आपको वी एन एप्लिकेशन चाहिए तो इसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा तो वहां से इसे डाउनलोड कर सकती हो एंड इसको ओपन करने के बन में आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है तो सिंपली आपको नीचे प्लेस वाले आइकन पर टेप कर देना है एंड यहां पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पर टेप करना होगा यहां पर आपकी गेलेरी ओपन हो जाती है तो गेलेरी में सा आपको अपनी एक फोटो इस एप में एड कर लेनी है जिस पर आपको इस टैप की डिल क्रियेट करनी है तो मैं अपनी एक फोटो इस एप में एड कर लेता हूँ तो आमरी ये photo app में आज चुकी जैसा की देख सकती हो यह होने के बाद में आपको इस photo के आगे इस app का watermark देखने को मिल जाता है तो simply आपको इसको delete कर देना है यह होने के बाद में आपको plus वाले icon पर tap कर देना है टेलिग्राम का link आपको मैं description box में दे दूँगा तो यह होने के बाद में आपको उपर original वाले बटन पर tap करके इसका ratio 9.16 कर लेना है यहापको इसमें music add करना होगा तो musical link भी आपको टेलिग्राम पर मिल जागा तो वहाँ से इसे download कर सकते हो डाउनलोड करके आपको tap to add music पर tap करना है देन यहापे आपको music पर tap कर देना होगा तो music पर tap करने के बाद में यहापे आपको choice वाले बटन पर tap करके music beat पर tap कर देना है तो यहापे music beat पर tap करने के बाद में यहापे आपको music में एक beat लगा नहीं होगी तो इस beat की size 4.67 seconds पे आपको यह beat लगा लिनी होगी तो यह note कर लेना देन यहापको right पर tap कर देना है right पर tap करने के बन में यहापका audio इस app में आ जाता है तो simply यह होने के बन में आपको इस audio की length की according आपको video की length को रख लेना है तो हम यहापके इसको stop कर देते हैं then यह होने के बन में आपको next काम करना होगा कि आपको इसके अंदर फोटो के अंदर lyrics लिखने होगे जैसके आपने वीडियो के preview में देखा तो वो लिखने के लिए आपको tap to add subtitle पर tap करके text वाले button पर tap करना है then यह पर आपको इन option में से यह first वाला option select कर लेना है then यह होने के बाद में आपको border वाले option पर चले जाना है then इसकी size को आपको full कर देना है and यह पर आपको right way tap करके इसको adjust कर लेना जहाँ आपकी इच्छा हो तो मैं इसको यहाँ पर adjust कर देता हूँ then यह पर आपको इस lyrics की length को आपको बड़ा कर लेना जहां तक आपने beat लगाई थी so मैं वहाँ तक इसको कर लेता हूँ simply यहाँ तक हमारी beat हैं तो इसको हम यहाँ तक कर लेते हैं and other part को delete कर देते हैं simply यह होने के बाद में आपको यह next काम करना होगी this explanation, यह होने के बाद में के बाद में इस वीडियो की length को थोड़ा सा बड़ा करके देख लेना जहां तक आपका वीडियो है वहाँ तक इसकी length को खल लेना so हमारे video sorry audio यहाँ तक है तो इसकी length को हम यहा तक रख लेते हैं सो यह होने के बाद में आपको next काम करना होगा कि आपको इस पलस वाले icon पाना है इसको पट टेप करके आपको white वाला option select कर लेना है सो यहाँ पर हमारे वीडियो कंप्लीट हो जाता है तो एक बार हम वीडियो को प्ले करके देख लेता हमारे वीडियो कैसा बना है तो चलिए वीडियो का एक बार चेक कर लेते कैसा बना है So friends हमारे वीडियो परफेक्ट तरीके से बन चुका है तो कुछ इस तरीके से आप आपनी वीडियो बना सकते हो सो आपको इस वीडियो को गेलेरी में सेफ कने के लिए उपर एरो पर टेप पर के राइट पर टेप कर दना होगा जिसे ये वीडियो आपकी गेलेरी में सेफ हो जागा